गुड इवनिंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणक्कम एंड जय हिंद। हम्म, एक टॉपिक लेकर आया हूँ जो बहुत सारे लोगों ने मेरे से पूछा है कि सर अगर हमें हार्ट ब्लॉकेज का पता लगाना है तो हम क्या टेस्ट कराएँ। ठीक है, सिलसिलेवार बताता हूँ आपको कि जब आपको डाउट होता है तो आप क्या करते हैं और क्या कराना चाहिए और जनरली डॉक्टर भी क्या करते हैं। देखो, स्टेप बाय स्टेप अप्रोच है, ठीक है, या फिर डायरेक्ट अप्रोच है। स्टेप बाय स्टेप अप्रोच बताता हूँ क्या होती है जो जनरली डॉक्टर फॉलो करते हैं, पर मेरी अप्रोच थोड़ी सी डिफरेंट है। आ, सबसे पहले कोई पेशेंट का अगर डाउट होता है, सबसे पहले हम ईसीजी करा के देखते हैं। लिपिड प्रोफाइल से ब्लॉकेज का पता नहीं चलता है। हो सकता है किसी की ब्लॉकेज हो, लिपिड प्रोफाइल नॉर्मल आ जाए और जिसका लिपिड प्रोफाइल गड़बड़ हो उसको हार्ट प्रॉब्लम हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। ठीक है, ठीक है, एक रिस्क फैक्टर है, लेकिन ये कोई बात नहीं कि हम पता लगाने के लिए, बिल्कुल डेफिनेट पता लगाने के लिए लिपिड प्रोफाइल कराते हैं। जी नहीं, हम सिर्फ रिस्क, रिस्क फैक्टर का असेसमेंट करने के लिए वो टेस्ट कराते हैं। पहले ईसीजी करके देखते हैं। ईसीजी नॉर्मल भी हो सकता है, एबनॉर्मल भी हो सकता है। तो नॉर्मल ईसीजी आ गया, फिर कहानी मझधार में कि आपको नहीं पता चला कि आपको ब्लॉकेज है या नहीं है, लेकिन डॉक्टर को अभी भी डाउट है, डॉक्टर को अभी भी लग रहा है कि आपको कुछ है। फिर वो बोलेगा जाओ जी इको कराओ, टीएमटी कराओ, फिर आप वो कराते हो, या स्ट्रेस इको कराओ, फिर आप वो कराते हैं। उसमें भी रिजल्ट कई बार फॉल्स पॉजिटिव आ जाते हैं, कई बार फॉल्स नेगेटिव आ जाते हैं। फॉल्स पॉजिटिव का मतलब कि आपकी रिपोर्ट में आपको प्रॉब्लम नहीं है लेकिन रिपोर्ट में पॉजिटिव आ गया, और इसका उल्टा भी होता है कि आपको है और नेगेटिव आ गया। तो इसीलिए वो बड़ी कई बारी रिपोर्ट ऐसी आती है जहाँ पे आप और ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हो। तो सारे कंफ्यूजन से हटने का सिर्फ एक ही टेस्ट है, मैं सच बता रहा हूँ, और मैं पहले भी कई वीडियो में बता चुका हूँ, सिर्फ एक ही टेस्ट है, वो है angiography. ठीक है, लेकिन angiography भी दो तरह की होती है, CT coronaryangiography या फिर इन्वेजिव angiography. इन्वेजिव angiography जिसमें हम तार डालते हैं आपकी नाड़ी के थ्रू हार्ट तक जाते हैं, थोड़ा सा रिस्की प्रोसीजर होता है। हज़ार में से एक पेशेंट को प्रॉब्लम भी आ सकती है टेस्ट के दौरान। ज़्यादातर उन लोगों को प्रॉब्लम आती है जिनको और बीमारियां भी हैं, अदरवाइज ज़्यादातर पेशेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन फिर भी एक इन्वेजिव प्रोसीजर है, एक रिस्की प्रोसीजर है। उससे पहले अगर आप निश्चिंत होना चाहते हैं, और कई बार लोगों को ये भी लगता है कि यार angiography कराने जाऊंगा तो डॉक्टर बोल देगा पता नहीं सही है गलत है कि ब्लॉकेज है जी स्टेंट डालना पड़ेगा, तो कि ट्रस्ट फैक्टर भी थोड़ा कम हो गया है। कुछ डॉक्टर्स की गलती की वजह से और कुछ पेशेंट का जो अब दिमाग जिस हिसाब से वो सोचते हैं, ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करते। पर मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपका डॉक्टर पुराना डॉक्टर है, चाहे वो कार्डियोलॉजिस्ट है, कोई भी है जिसको आप इतने सालों से जानते हो, तो कहीं ना कहीं ट्रस्ट थोड़ा बहुत तो हो ही जाता है। ठीक है, विंडो शॉपिंग तो चलती रहती है, वो चलती रहेगी विंडो शॉपिंग, है ना। सेकंड ओपिनियन लेनी है तो ले लें, लेकिन मेरा कहने का मतलब है सिर्फ सीटी कोरोनरी angiography एक ऐसा टेस्ट है जो आपको क्लियर कट ब्लॉकेज के बारे में बता सकता है, और कोई भी टेस्ट ऐसा नहीं है। कैसे करते हैं सीटी angiography? सीटी कोरोनरी angiography एक तरह का सीटी स्कैन ही है, सिंपल। सिर्फ आपको एक इंजेक्शन देना है, एक डाई देनी है, कंट्रास्ट इंजेक्शन दिया जाता है, वो डाई आपके खून के थ्रू हार्ट में जाती है और हार्ट में ब्लॉकेज पता चल जाती है, जिसकी फ़ोटोग्राफ्स ले ली जाती हैं, ठीक है। काफ़ी हद तक सही होती हैं रिपोर्ट्स, काफ़ी हद तक मैं बता रहा हूँ आपको, अगर अच्छी जगह से कराया तो काफ़ी हद तक रिपोर्ट सही होते हैं। मेरे हिसाब से 90 परसेंट से ऊपर ज़्यादा इनकी स्पेसिफिसिटी और सेंसिटिविटी है। उन्नीस बीस कहीं थोड़ा बहुत वेरिएशन निकल सकता है जब आप उसकी, अच्छा ये अगर ब्लॉकेज निकल आती है फिर इसको कंफर्मेशन के लिए जहाँ पे अगर थोड़ी बहुत ब्लॉकेज निकलती है, माइनर निकली, थोड़ी बहुत निकली, तो हम कुछ नहीं कराते, हम कहते हैं आप दवाइयाँ खाओ और मस्त रहो। लेकिन जहाँ पे काफ़ी ब्लॉकेज आ गई, एटी परसेंट है, नाइन्टी परसेंट है, एक में है, दो में है, तो फिर आपको इन्वेजिव यानी वो तार डाल के जो angiography करते हैं वहाँ जाना ही पड़ेगा, क्योंकि वो इससे भी ज़्यादा कंफर्मेटरी टेस्ट है। तो उसमें फिर पता लगेगा, तो फिर वो तब डिसाइड होगा कि आपको स्टंट डालना है या आपको दवाइयों पे चलना है या बाईपास सर्जरी होनी है। तो आपके पास एक ऑप्शन है सीटी कोरोनरी angiography का, जिसमें कि आपको एडमिट नहीं होना पड़ता, छोटा सा टेस्ट है, हार्डली सीटी स्कैन में जाने में और आने में तो पाँच मिनट भी नहीं लगते, मैं पाँच से दस मिनट मैक्सिमम लगते हैं। मैंने अपनी भी कराई थी, मुझे पता भी नहीं चला। लेकिन सिर्फ यही है कि आपको चार घंटे खाली पेट रहना है और आपकी पल्स नॉर्मल होनी चाहिए, ठीक है, बस। और चार घंटे और अपना यूरिया क्रेटिन का एक टेस्ट करा के जाएं और चार घंटे खाली पेट रहें। एंग्जाइटी थोड़ी सी हो जाती है टेस्ट से पहले, थोड़ा योगा मेडिटेशन कर लें, और अगर आप कोई एंग्जाइटी की दवाई खाते हैं तो खा के जाएँ तो बेटर होगा, ठीक है। तो ये एक छोटा सा टॉपिक था मेरा कि ब्लॉकेज देखने के लिए कोई भी टेस्ट हंड्रेड परसेंट डायग्नोस्टिक नहीं है, चाहे वो ईसीजी हो, चाहे वो इको हो, चाहे वो स्ट्रेस इको हो, उनके बल्कि कई बार तो ऐसे रिजल्ट आ जाते हैं जहाँ पे इंसान फंस ही जाता है, ना इधर का ना उधर का। तो मेरे हिसाब से मैं क्या करता हूँ, मैं पेशेंट का ईसीजी कराता हूँ और ईसीजी कराने के बाद अगर तो मुझे उसमें श्योर हो जाता है इसमें ब्लॉकेज है, तब तो मैं सीधा उनको इन्वेजिव angiography, तार वाली angiography के लिए भेज देता हूँ, जहाँ पे heartattack हो गया है, सब पता है, जहाँ क्लियर कट है कि ब्लॉकेज है, तो फिर सीटी angiography कराने का कोई फ़ायदा नहीं, फिर सीधा आप वो इन्वेजिव angiography कराएं तार डाल के, ठीक है। लेकिन जहाँ पे डाउट है, जहाँ ईसीजी भी कुछ नहीं बता रहा है, तो मैं बीच के टेस्ट नहीं कराता हूँ। स्ट्रेस इको, ये इको एक बार को मैं करा लेता हूँ कि कोई मसल्स वसल्स कितनी वीक हैं ये पता चल जाए, वो हम करा लेते हैं कई बारी। लेकिन मैं स्ट्रेस इको मैं अवॉइड करता हूँ, मैं सीधा सीटी कोरोनरी angiography कराता हूँ, क्योंकि स्ट्रेस इको भी चार हज़ार रुपये के आसपास का है, चार साढ़े चार हज़ार रुपये का, ठीक है। और कई जगह पे वो करते भी नहीं है, अगर उनको ब्लॉकेज ज़्यादा लग रही है तो वो करते नहीं, वो कहते जी आप बड़े सेटअप पे जाओ, हॉस्पिटल में जाओ, फिर वो डोबुटामिन स्ट्रेस इको करते हैं जो आपकी हार्ट की एक्सरसाइज कराई जाती है दवाई देके, अदरवाइज तो आपको दौड़ना पड़ता है मशीन पे। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो मशीन में दौड़ ही नहीं सकते, जिनके घुटने खराब हैं, तो उनके लिए फिर डोबिटामिन स्ट्रेस एक होता है जहाँ दवाई दे के हार्ट की एक्सरसाइज कराते हैं, ना कि आपको दौड़ा के, लेकिन वो भी हर जगह नहीं होता। तो कुल मिला के मुझे लगता है कि ईसीजी कराएं। अगर डॉक्टर को डाउट है कि भाई नहीं ईसीजी भले ही नॉर्मल हो लेकिन उसको अगर डाउट है तो मेरे हिसाब से CT coronary angiography next next step होना चाहिए, ठीक है। और मैं यही कराता हूँ। मैं फिर बता दूँ, सीटी कोरोनरी angiography चौदह से पंद्रह हज़ार का टेस्ट है। मैं जो करा के देता हूँ स्टार इमेजिंग जो तिलक नगर दिल्ली में है, सिर्फ सात हज़ार रुपये में मेरे पेशेंट्स के लिए होता है, ठीक है। तो अगर आप कराना चाहें तो आप करा सकते हैं। ये मेरा उनका आपस का एक एग्रीमेंट है कि जब मेरे पेशेंट जो भी होंगे, जो मेरे थ्रू जाएंगे तो आप उनको आधे रेट में करके देंगे। तो एक छोटा सा मेरा टोकन ऑफ लव है और thank you मैं उनको भी बोलूँगा लैब वालों को, मिस्टर समीर भाटी को, कि जिन्होंने मेरी बात को माना और ये फैसिलिटीज़ दे रहे हैं। कुछ और टेस्ट भी हैं, महंगे टेस्ट हैं, जहाँ पे मैं कोशिश करूँगा कि उनसे भी हम कुछ ऐसा पैकेज ले लें कि जहाँ पे आपको आसानी हो। एक चीज़ और बता बताना चाहूँगा, एक हार्ट और लंग पैकेज भी होता है जिसमें हार्ट की ब्लॉकेज के साथ सीटी स्कैन भी कर लिया जाता है, ऑलमोस्ट सेम रेट का ही होता है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। तो वो भी अगर आप जिनको लंग्स का सीटी स्कैन भी कराना है, हार्ट का दोनों का एक साथ देखना है, ब्लॉकेज भी देखनी है, सीटी स्कैन भी कराना है हार्ट उसका छाती का, उनको लगता है मेरा सांस कहीं लंग्स मेरे सिकुड़ ना रहे हो या अंदर कोई प्रॉब्लम ना हो, तो वो दोनों टेस्ट भी होते हैं हार्ट एंड लंग पैकेज के नाम से। उसका पैकेज भी ऑलमोस्ट सेम है, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का फ़र्क होगा। तो थैंक यू वेरी मच. मेरा बताना सिर्फ ये पैसों का बताना सिर्फ इसलिए था कि अगर आप पैसों के हिसाब से डर रहे हैं तो आपको डरने की बात नहीं है, अब काफ़ी रीजनेबल रेट में हो रहा है, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच और अगर अच्छा लगा तो please subscribe my YouTube channel और फिर बोलूँगा अपना ध्यान रखिएगा और अपनी बुरी आदतों पे नज़र रखिएगा और उनको कंट्रोल करिएगा और ख़त्म कीजिएगा। सिगरेट बिल्कुल no no no, cross cigarette के आगे, ड्रिंक थोड़ी कम करें और रेड वाइन उनके लिए ऑप्शन है जिनको शराब में से कुछ अच्छा छाटना है तो, और वो भी लेकिन कंट्रोल में, वो भी अगर ज़्यादा नहीं, सिर्फ कंट्रोल में। और सिगरेट तंबाकू बिल्कुल नो नो नो। एक्सरसाइज करें, वॉक करें और अपने रूटीन टेस्ट, लिपिड प्रोफाइल, बाकी सब टेस्ट करा के देखते रहें, ठीक है। एक्टिव लाइफस्टाइल होना चाहिए, ज़रूरी है, बैठे ना रहें एक ही जगह पे। शुक्रिया, ज़र्रा नवाजी, और आपका हार्ट आपके साथ तब तक है जब तक आप उसकी केयर कर रहे हो।